ये स्पेक्ट्रम की एनिमेशन सीरीज है जिसमें स्पेक्ट्रम की पूरी बुक को एनिमेशन के थ्रू हम देखेंगे ताकि इसे मेमोराइज करना हमारे लिए काफ़ी आसान हो जाए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया जहाँ पे आप सारे लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं। Hello everyone, lecture number ten पर हम पहुंच चुके हैं और इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे rise of regional states. Rise of regional states में हम देखेंगे कि जो ब्रॉड कैटेगरीज हैं, तीन ऐसी ब्रॉड कैटेगरीज हैं जिसके अंदर वेरियस स्टेट्स को डिवाइड करेंगे कि कैसे वेरियस क्लासिफिकेशंस हुई इन स्टेट्स की, जिसमें नंबर वन थे सक्सेसर स्टेट्स। देखिए, सक्सेसर स्टेट्स में वो स्टेट्स थे जो कि मुगल प्रोविंसेस थे, लेकिन वो अपनी एम्पायर से, मुगल एम्पायर से ब्रेक अवे कर रहे थे, उससे अलग होने की कोशिश कर रहे थे। इन स्टेट्स के अंदर आते हैं अवध, बंगाल, हैदराबाद। उन्होंने मुगल अथॉरिटी को कभी भी चैलेंज नहीं किया, लेकिन एट the same time वो अपनी एक ऑटोनॉमस पॉलिटी को बनाना चाहते थे। चलिए, सेकंड कैटेगरी थी इंडिपेंडेंट किंगडम्स की। ये ऐसी किंगडम्स थी जो कि मुगल्स की डीस्टेबलाइजेशन का फायदा उठाना चाहती थी। हमें पता है, हमने पिछले लेक्चर में ही देखा है कि मुगल्स का डिक्लाइन होना शुरू हो गया था और उसी डिक्लाइन को कैपिटलाइज करना चाहते थे ये इंडिपेंडेंट किंगडम्स। वो चाहती थी कि अपने साम्राज्य को बिल्कुल मुगल एम्पायर से अलग स्थापित किया जाए, जैसे कि मैसूर उसके अंदर से एक पावर थी जो कि काफी पावरफुल पावर थी। Then Rajput states थे जो कि अपने आप को मुगल एम्पायर से अलग ही एस्टैब्लिश करना चाहते थे। तीसरी कैटेगरी में जो स्टेट्स थे उनको कहते हैं the new states. ये ऐसे स्टेट्स थे जो कि डायरेक्टली ही मुगल को अपोज करते थे, रेबल थे और मुगल का सामना करने के लिए भी तैयार थे, जिसमें मराठा जो कि एक फॉर्मिडेबल पावर मानी जाती है वो इसमें से एक थे, सिख थे, जाट्स थे। तो ये तीन कैटेगरीज थी जिसमें नंबर वन पे हमने पढ़ा सक्सेसर स्टेट्स, नंबर टू पे हमने पढ़ा इंडिपेंडेंट किंगडम्स, नंबर थ्री पे हमने पढ़ा द न्यू स्टेट्स. अब देखते हैं कि वन बाय वन ये स्टेट्स कैसे बाहर निकल गए हैं। For example number one is Hyderabad. देखिए, हैदराबाद को बनाने वाले व्यक्ति थे Kilich Khan. Kilich Khan was the founder of Asaf Jah house of Hyderabad. Kilich Khan को पॉपुलरली निजामुल मुल्क के तौर पे भी जाना जाता है। हालांकि हैदराबाद को एक इंडिविजुअल स्टेट, एक इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने का जो सपना था वो जुल्फिकार खान ने लिया था, पर क्योंकि जुल्फिकार खान की डेथ 1713 में हो गई, वो अपने सपने को पूरा नहीं कर पाए। कुछ टाइम के बाद किलिच खान इस सपने को जो पूरा करने की कोशिश कर रहे थे, एक बात से उनको प्रॉब्लम हुई और वो थी मुगल एम्परर ने मुबरेज खान को डेक्कन रीजन का बना दिया वॉइसरॉय, और ये बन गया एक तरीके से सबसे बड़ा रोड ब्लॉक किलिच खान के रास्ते में। किलिच खान चाहते थे कि पूरा का पूरा रूल हैदराबाद के अंदर उन्हीं का हो और किसी का नहीं हो। अब क्योंकि मुबरेज खान को एक तरीके से वॉइसरॉय बनाया गया है वहां पर, तो मुगल एम्परर का एक नुमाइंदा जो है वो हैदराबाद में अभी एग्जिस्ट करता है। किलिच खान चाहते थे कि इनको रास्ते से हटाया जाए और इसी वजह से हुआ battle of Shakarkheda. Battle of Shakarkheda जो 1724 में हुआ था, इसके बाद मुबरेज खान को रास्ते से हटाया गया और किलिच खान जो थे वो बन गए वॉइसरॉय ऑफ डेक्कन और उन्होंने अपने आप को साथ में ही आसफ जहां का टाइटल भी दे डाला। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेट आता है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे वो था द स्टेट ऑफ अवध. यहाँ पे जो फाउंडर थे वो थे सादत खान। सादत खान जिसको बुरहानुल मुल्क के तौर पे भी जाना जाता है, उन्होंने इस स्टेट को फाउंड किया था और यहाँ पर थोड़े टाइम के बाद इन्होंने काफी अच्छा काम किया अवध के अंदर, लेकिन इवेंचुअली ही कमिटेड सुसाइड। उन्होंने सुसाइड करना पड़ा क्योंकि नादिर शाह की तरफ से उनको बहुत ज्यादा प्रेशर आता था, क्योंकि नादिर शाह उन्हें बहुत ज्यादा प्रेशराइज करते थे ज्यादा से ज्यादा बूटी देने के लिए, बहुत ज्यादा रेवेन्यू कलेक्ट करते थे अवध स्टेट से, जिसको सादत खान प्रॉबेबली पे करने में असमर्थ रहते थे। Then next state आता है बंगाल का।
बंगाल के फाउंडर थे मुर्शीद कुली खां। उन्होंने अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट ऑफ बंगाल बनाया था और काफ़ी केपेबल रूलर थे, बहुत अच्छे से इसको नई ऊंचाइयों पर भी लेके गए। उनके बाद आए 1727 में उनके बेटे शुजाउद्दीन, जिन्होंने अच्छा काम किया, लेकिन उनके जो सक्सेसर थे सरफराज खान, उन्होंने ज़्यादा अच्छा काम नहीं किया। इसी वजह से 1740 में अलीवर्दी खां को एक वहाँ पे अपॉर्चुनिटी दिखी, उन्होंने सरफराज खान को मार के जो पूरा तख्त था वो अपने हाथ में ले लिया और अलीवर्दी खान जो थे वो भी एक केपेबल रूलर, उन्होंने अपने आप को प्रूव। देन आते हैं नेक्स्ट स्टेट के ऊपर जो है स्टेट ऑफ राजपूत। अब यहाँ पे राजपूत के बारे में हमने पढ़ा था कि उन्होंने भी अपनी इंडिपेंडेंस को री एस्टेब्लिश करने की कोशिश करी और बहादुर शाह वन को ये चीज़ पसंद नहीं आई और उन्होंने अजीत सिंह को 1708 में चैलेंज किया। उन्होंने जयसिंह द सेकंड को और दुर्गादास राठौर को अपनी साइड मिलाया, बट बहादुर शाह की ये जो अलायंस थी ये ज्यादा टाइम तक चल नहीं पाई और इसी वजह से राजपूत जो थे उनका जो एक दबदबा बना हुआ था वो कंटिन्यू रहा। अगर ये अलायंस बन जाती, सक्सेसफुल अलायंस बन जाती, तो हो सकता है राजपूत स्टेट उतना अपनी अथॉरिटी को एस्टेब्लिश नहीं कर पाता। राजपूत के बाद देखते हैं हम अपना नेक्स्ट रीजनल पावर जो स्टेट है वो है मैसूर का स्टेट। मैसूर आप जानते हैं, अगर आप मैप पे देखेंगे तो ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट का जो जंक्शन है उस रीजन में ये स्टेट एग्जिस्ट करता है और वोदियास इसको स्टार्टिंग में रूल कर रहे थे। Wodeyars were not capable rulers, therefore Hyder Ali आते हैं पिक्चर के अंदर जो बहुत केपेबल रूलर अपने आप को प्रूव करते हैं। उनके टाइम पर ही जो मैसूर है वो नेक्स्ट ऊंचाइयों तक, अब अभी तक की सबसे ज्यादा ऊंचाइयों तक पहुंचता है। उन्होंने अपनी आर्मी को भी मॉडर्नाइज वो करते हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में खासतौर पर दिलचस्पी रखते हुए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के थ्रू अपनी इकोनॉमी को भी बढ़ाते हैं और अपनी आर्मी को भी नेक्स्ट लेवल पर लेके जाते हैं। हैदर अली के बाद उनके जो बेटे हैं टीपू सुल्तान, वो उनके जितने ही केपेबल रूलर थे और हैदर अली और टीपू सुल्तान दोनों ने ही एक स्ट्रॉन्ग चैलेंज जो था वो ब्रिटिशर्स के सामने रखा और काफी सारी बैटल्स में ब्रिटिशर्स को डिफीट भी किया। मैसूर के बाद चलते हैं नेक्स्ट स्टेट के ऊपर, which is the state of Kerala. State of Kerala को रूल कर रहे थे मार्तंड वर्मा और कन्याकुमारी से कोचीन तक का जो रीजन था वो उनके अंडर में था। उनकी भी जो आर्मी थी वो वेस्टर्न मॉडल में बनी थी, जस्ट लाइक हैदर अली की आर्मी, और इसी वजह से वो ब्रिटिशर से भी अपने आप को बचा के रखते थे और हैदर अली से भी अपने आप को बचा के रखते थे। केरला के बाद चलते हैं थोड़ा नॉर्दर्न साइड में, जहां पे जाट्स अपने आप को असर्ट कर रहे थे दिल्ली, मथुरा और आगरा वाले रीजन में। औरंगजेब की जो ऑपरेसिव पॉलिसीज थी उससे वो तंग आ चुके थे, इसलिए कुछ लीडर्स निकलते हैं जाट एम्पायर से, जैसे कि चूरामन एंड बदन सिंह। उन्होंने भरतपुर वाले रीजन को अपना एम्पायर बनाया और जाट एम्पायर को एक नेक्स्ट लेवल तक लेके गए। Then after Badan Singh and Churaman आते हैं सूरजमल, जिसके टाइम पर जो जाट एम्पायर थी वो सबसे ज्यादा ऊंचाइयों पर पहुंची। उस टाइम पे जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो भी काफी एफिशिएंट था। गंगा से लेके चंबल तक का जो रीजन था वो जाट एम्पायर का हिस्सा था। लेकिन 1763 में सूरजमल की डेथ के बाद जो पूरा जाट एम्पायर है वो छोटे छोटे आप कह सकते हैं स्मॉल एरियाज में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और छोटे पेटी जमींदार जो होते हैं वो वहां पर अपनी अथॉरिटी को असर्ट करना शुरू करते हैं। जाट्स के बाद एक और रीजन था जो अपने आप को असर्ट कर रहा था, वो था द सिख्स। गुरु गोबिंद सिंह ने सिख को एक मिलिटेंट सेक्ट में ट्रांसफॉर्म किया था ताकि रिलीजन की और अपनी लिबर्टीज को हम डिफेंड कर पाए। गुरु गोबिंद सिंह के बाद आए बंदा बहादुर, जिन्होंने गुरु गोबिंद सिंह के करे हुए कामों को आगे बढ़ाया और नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली जो उस टाइम पे इन्वेड करते रहते थे पंजाब रीजन को, उनसे भी अपने आप को बचाया। उस टाइम पर सिख जो थे वो बारह मिसल और या फिर मिसल को हम स्टेट भी कहते हैं और कॉन्फेडरेसीज भी कहते हैं, उसमें बटा हुआ था।
यहाँ पर अगर सिख एम्पायर को एस्टैब्लिश करने का और इसको एक स्ट्रॉन्ग किंगडम बनाने का अगर क्रेडिट किसी को दिया जाता है तो वो महाराजा रंजीत सिंह को दिया जाता है, जो कि महान सिंह के बेटे थे और लीडर थे सुकरचकिया मिसल के। सतलुज से झेलम तक का रीजन जो था वो उनके कंट्रोल में था। उन्होंने लाहौर को भी 1799 में कॉन्कर कर दिया था और 1802 में अमृतसर को भी अपने साथ मिला लिया था। बाद में होती है ट्रीटी ऑफ अमृतसर ब्रिटिशर्स के साथ और रंजीत सिंह जो है वो एक्नॉलेज करते हैं कि ब्रिटिशर्स का जो राइट है वो रहेगा किसके ऊपर, सतलुज टेरिटरी के ऊपर। यहाँ पे रंजीत सिंह जो है उनकी आर्मी को सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी माना जाता था आफ्टर ब्रिटिशर्स। उस टाइम पे उन्होंने भी अपनी आर्मी को वेस्टर्न मॉडल के ऊपर ही बनाया। यहाँ पे रंजीत सिंह आगे चल के ब्रिटिशर्स के साथ और शाह शुजा के साथ एक ट्राइपार्टाइट ट्रीटी करते हैं। इस ट्रीटी के अंतर्गत उन्होंने ब्रिटिश ट्रूप्स को पंजाब के थ्रू अफगानिस्तान जाने का रास्ता दे दिया था, काबुल जाने का रास्ता दे दिया था, ताकि शाह शुजा को वहां के तख्त के ऊपर बिठाया जाए। सिक्स के बाद एक और जो फॉर्मिडेबल पावर थी वो थी मराठास। मराठास जो थे काफी पावरफुल थे उस टाइम पे, केपेबल लीडरशिप थी उनकी, पेशवास की। वहां पर मराठास इतने स्ट्रांग हो चुके थे कि उन्होंने मुगल अथॉरिटी को भी मालवा से उखाड़ फेंका था। गुजरात रीजन में भी अपने आप को एस्टेब्लिश कर लिया था। उनकी अथॉरिटी को सिर्फ चैलेंज किया था तो अहमद शाह अब्दाली ने, और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में अहमद शाह अब्दाली ने मराठास को हराया और मराठास का जो पूरे इंडिया को रूल करने का सपना था उसको तोड़ दिया। लेकिन थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में हारने के बाद भी उन्होंने क्विकली रिकवर किया इस डिफीट से और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को चैलेंज करना शुरू किया। अगर आप स्पेक्ट्रम इंडियन हिस्ट्री एमसीक्यू की सीरीज देख रहे हैं तो उसमें मैंने आपको बताया था कि वॉरेन हेस्टिंग्स इजारादारी सिस्टम लेके आए थे ताकि एक्स्ट्रा रेवेन्यू जनरेट किया जा सके, क्योंकि मराठा से अंग्रेजों को बहुत ज़्यादा डर था, इसलिए वो चाहते थे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा उनके पास हो। इजारादारी सिस्टम इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया था ताकि ज़्यादा पैसा होगा, ज़्यादा रिसोर्सेज होंगे तो मराठास को हराने में उनको आसानी होगी। तो ये रीजनल पावर्स थी जिनके बारे में हमने पढ़ा। एक बार देख लेते हैं कौन कौन सी थी। सबसे पहले हमने देखा हैदराबाद था, फिर अवध भी अपने आप को असर्ट कर रहा था, बंगाल भी बाहर निकल के आया, देन राजपूत ने भी अपने आप को असर्ट किया, मैसूर भी एक स्ट्रॉन्ग स्टेट बन के बाहर निकला रीजनल पावर में, देन केरला आया, जाट्स ने भी अपने आप को एस्टेब्लिश किया, सिख और मराठास के बारे में भी हमने पढ़ा। फाइनली हम इस लेक्चर को कंक्लूड करेंगे कुछ लिमिटेशंस जानते हुए कि रीजनल स्टेट्स की लिमिटेशंस क्या थी। देखिए, इवन दो मुगल स्टेट्स को वो अपोज कर रहे थे, मुगल स्टेट से अपने अपनी ऑटोनॉमी चाहते थे, लेकिन फिर भी इन रीजनल स्टेट्स ने अपनी टाइज जो थी मुगल स्टेट्स के साथ एस्टेब्लिश करी हुई थी। कुछ ऐसे स्टेट्स थे, जैसे अगर हम बात करें जैसे कि मराठा और सिख्स, इसके अंदर कुछ ऐसे चीफटेन्स थे जो कि मुगल एम्परर को सुप्रीम अथॉरिटी मानते थे। तो आपके अपने रीजन के अंदर कुछ ऐसे चीफ हैं जो कि मुगल एम्परर को सुप्रीम मानते हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपका खुद भी मोरल डाउन होगा। लेकिन कुछ ऐसे स्टेट्स भी थे जैसे कि मैसूर हुआ, वहां पर ये चीफटेन वाला लोकल चीफटेन का कॉन्सेप्ट ही नहीं था, तो यहाँ पे जब चीफटेन्स होंगे ही नहीं तो वो मुगल्स को अपनी अथॉरिटी मानेंगे कैसे। कुछ और लिमिटेशंस भी थी इन रीजनल स्टेट्स की, जैसे कि काफी सारे ऐसे स्टेट्स थे जो कि ज्यादा एडवांस नहीं थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। अगर मैसूर की बात छोड़ दीजिए, बाकी के स्टेट्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर अपनी आर्मी को मॉडर्नाइज नहीं कर पाए थे और आपस में ही कॉन्स्टेंटली वॉरफेयर करते रहते थे और एक दूसरे को वीक करते रहते थे। इसके अलावा बहुत सारे स्टेट्स ऐसे भी थे जो कि एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन स्टैब्लिश करने में फेल हो चुके थे, कोई स्ट्रॉन्ग फाइनेंसेस उनका कोई सोर्स हुआ नहीं करता था। इसी वजह से जब बैटल्स होती थी, वॉर्स होती थी, वो अपनी इन वॉर्स को कंसिस्टेंट बेसिस पे कंटिन्यू नहीं कर पाते थे। इसी वजह से ये जो रीजनल पावर्स थी, इवन दो इन्होंने मुगल्स को चैलेंज तो किया लेकिन कभी भी रिप्लेस नहीं कर पाए।
नेक्स्ट लेक्चर में हम सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस के बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching this lecture, have a nice day.